Hello friends, welcome to the channel That Couple Abroad. तो अब हम एक सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसमें हम आपको freelancing के बारे में बताएंगे। तो अगर आपने अ, कभी सोचा है कि मैं freelancing करना चाहता हूं और कैसे स्टार्ट किया जाए, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी to start your freelancing career. तो हम पहले सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि आपको freelancing करनी क्यों चाहिए, क्या बेनिफिट्स होते हैं और freelancing होती क्या है। तो freelancing एक ऐसा मोड ऑफ अर्निंग है जिसमें आप अपनी एक पर्टिकुलर, जैसे आप नॉर्मल अपनी जॉब्स करते होंगे, आप किसी कंपनी के साथ एसोसिएट होते हो और आप अपना आपका कुछ एक वर्क टाइमिंग्स होंगे कि कोई नाइन टू फाइव करता है, कोई टेन टू सेवन करता है, तो उस वर्क टाइमिंग्स के अकॉर्डिंग आपको उसका फिर आपको पेमेंट करी जाती है मंथली बेसिस पे। बट freelancing में ऐसा नहीं होता है। freelancing में आपको जो जॉब्स मिलेगी वो क्लाइंट्स आपको खुद सर्च करने पड़ेंगे और उनके पास जो भी इनकी रिक्वायरमेंट्स होगी उनको आप समझोगे और वो आप अपनी रिक्वायरमेंट्स उनकी फुलफिल करके उनसे आप पेमेंट्स ले सकते हो। So let's discuss in freelancing के बेनिफिट्स क्या होते हैं। तो सबसे अच्छा बेनिफिट इसका ये है कि आपको इसमें एक फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाएगी काम करने के लिए। तो इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपका कुछ नाइन टू फाइव या टेन टू सेवन एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक टाइमिंग्स होंगी। तो जिस टाइम आप काम करना चाहते हो आप उसके अकॉर्डिंग अपना आ, काम कर सकते हो। और दूसरा बेनिफिट इसका ये रहता है कि ये मोस्टली जॉब्स आपकी रिमोटली होंगी, तो इसमें आपको ट्रैवल नहीं करना पड़ेगा और आपको अपना ऑनलाइन क्लाइंट सर्च करके आपको अपना घर बैठे आप अपना काम कर सकते हो। नेक्स्ट बेनिफिट है कि आपकी स्किल्स के अकॉर्डिंग आप जॉब सर्च कर सकते हो और यू आप खुद चूज कर सकते हो कि आप कौन से क्लाइंट के साथ काम करना चाहते हो। तो ये मैंडेटरी नहीं होगा कि आ, अगर कोई क्लाइंट आ जाता है तो आप उसको मना नहीं कर सकते। तो आपकी ये खुद चॉइस होगी कि मेरे को इस क्लाइंट के साथ काम करना है कि नहीं करना है। इसमें आपको ग्लोबल एक्सपोजर मिलेगा, आप डिफरेंट कंट्रीज के क्लाइंट के साथ काम कर सकते हैं। इसमें आपको डायरेक्टली क्लाइंट के साथ इंटरेक्शन होगी और आप उनके साथ बात करोगे, कॉल्स पे जाओगे, तो आपकी कम्युनिकेशन भी इसमें काफ़ी इंप्रूव हो जाती है। और इसमें नेक्स्ट बेनिफिट आपका ये रहता है कि आपको इंडिपेंडेंटली काम करने की अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी, आपको कोई बहुत बड़ी टीम्स नहीं चाहिए। तो इसमें आप अपना बस इंडिविजुअली अपनी रिक्वायरमेंट समझो, आप इंडिपेंडेंटली इनके साथ काम करना शुरू कर सकते हो। तो freelancing करने से पहले आ, सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ें है वो कुछ चीज़ें अपने पास होनी चाहिए। तो स्टार्ट करते हैं बेसिक से। तो आपके पास आ, जो हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट्स रहेंगी, आपके पास एक लैपटॉप होना चाहिए और एक मोबाइल भी होना चाहिए और एक इंटरनेट कनेक्शन होना चाहिए। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि जितना भी काम हम उठाएंगे freelancing में ये आपका ऑनलाइन चैनल्स के थ्रू ही होगा, तो आपका इंटरनेट अच्छा होना चाहिए, रिलायबल होना चाहिए। और सेकेंडली आपका जो भी स्किल सेट है आपको उस स्किल सेट के अकॉर्डिंग अपना एक पोर्टफोलियो बिल्डअप करना है। तो आप इस चीज़ के वेट ना करो कि आपको जब क्लाइंट आएगा तब मैं उसकी रिक्वायरमेंट्स मतलब काम डिलीवर करूँगा तब मेरा पोर्टफोलियो बिल्ड होगा। तो आप अपना पहले ही मतलब एक दो हफ्ता या एक महीना खुद बैठ के एक पोर्टफोलियो बिल्डअप कर लो। उस पोर्टफोलियो को कहीं ना कहीं अपना ऑनलाइन किसी चैनल्स पे अपना बिल्डअप करो, शोकेस करो। जैसे कि काफ़ी वेबसाइट्स होती है, बिहांस हो गया, अगर आप लोगो डिज़ाइनर तो आप अपने वहाँ पे जाके लोगोज वहाँ पे अपलोड कर सकते हो, ताकि अगर आपको किसी क्लाइंट को शोकेस करना है तो आप अपना उसका बिहांस का लिंक दे दिया, या और भी काफ़ी सारी वेबसाइट्स होंगी जहाँ पे आप अपना पोर्टफोलियो डिस्प्ले कर सकते हो। इसके अलावा आपको अपनी एक रिज्यूमे बिल्ड करके रखना चाहिए। कई बारी कुछ क्लाइंट्स होते हैं जो आपका रिज्यूमे मांग सकते हैं, तो आप अपना एक बेसिक रिज्यूमे बना के रखो जिसमें आपकी स्किल्स, आपकी एजुकेशन और आपका कुछ पास्ट प्रोजेक्ट्स के बारे में अपना डिस्प्ले कर दो। और अगर आपको रिज्यूमे बनाने के लिए कुछ हेल्प चाहिए तो इस पर भी हम एक वीडियो बना सकते हैं। तो अगर आपको कुछ हेल्प चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दो कि you want to have one video on how to prepare a professional resume and we will make a video on that. इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट थोड़ा ट्रिकी रहता है अपना, आपको अपनी आवरली रेट या फिर जो प्राइस ऑफ the gigs है वो आपको डिसाइड करना है कि what should be my hourly rate. Gigs के बारे में नेक्स्ट जब अपना एक freelancing पोर्टल्स कवर करूंगा तो आपको थोड़ा ज़्यादा समझ आएगा कि गिग्स होती क्या हैं। तो अभी मैं आपको आवरली रेट के बारे में बताता हूँ कि आवरली रेट मेनली क्या रहेगा। ये सबसे ज़्यादा एक मुश्किल पॉइंट रहता है कि मैं कितना चार्ज करूँ, क्योंकि जब आप अपना मंथली बेस्ड जॉब्स पे कर रहे होते हो किसी, तो आपको एक सैलरी होती है, डिफाइन होती है। बट जब आप freelancing में आते हो तो आपको मेनली आवरली बेस पे काम करना पड़ता है। उसके अकॉर्डिंग अगर आप चाहे फिक्स्ड प्राइस पे भी काम कर रहे हो तो एक आवरली रेट बड़ा इंपॉर्टेंट रहता है। तो आवरली रेट आप कैसे डिसाइड करोगे? तो आप क्या कर सकते हो कि अगर आपको जैसे एक्सपीरियंस है अराउंड वन ईयर या टू ईयर्स, जितना भी एक्सपीरियंस है, तो आप अपने एक रेलेवेंट कॉम्पिटिटर्स को सर्च कर सकते हो, जो भी हम आपके पोर्टल से भी डिस्कस करेंगे, तो आप उनकी ऑनलाइन प्रोफाइल्स चेक कर सकते हो कि उन्होंने क्या रेट डाला हुआ है ऑनलाइन। तो आप ट्राई करो कि अगर जैसे अगर आपको लग रहा है कि यार जो इस बंदे ने ये पोर्टफोलियो अपना दिखाया हुआ है, this is something I can also do, तो आप उसके ही अकॉर्डिंग मतलब अपने पहले अपनी गिग्स हम रेडी करेंगे और जो उसने रेट वहाँ पे डिस्पोर्ट्रे करा है तो हम उससे मतलब शुरू हुए हम टेन टू ट्वेंटी परसेंट कम कर सकते हैं, क्योंकि अभी हमारी फ्रेश प्रोफाइल है and we want to attract the clients by somehow. So एक तो हमारा पोर्टफोलियो तो स्ट्रॉन्ग होगा ही होगा, अगर हम थोड़ा प्राइस शुरू में अपना डाउन रखेंगे तो तेरा मोर चांसेस कि शायद वो हमसे काम uh, करा ले, क्योंकि सबका एक मोटिव यही रहता है क्लाइंट का कि मेरे को सबसे अच्छा काम चाहिए और सबसे कम पैसों पे चाहिए। तो शुरू में हम अपना रेट्स कम करेंगे एंड धीरे धीरे जैसे हमारा पोर्टफोलियो स्ट्रांग हो जाएगा so we will increase the rates as well. तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे माइंड में आएगा कि हम freelancing स्टार्ट कैसे करें। हमने बेनिफिट्स के पता कर लिए, हमने ये समझ लिया कि freelancing होती क्या है, बट अब शुरू कैसे करना है। तो freelancing शुरू करने के लिए कुछ पोर्टल्स की हम हेल्प लेंगे, कुछ वेबसाइट्स हैं जो एक मार्केट प्लेस होती है freelancing के लिए। तो हम फाइव वेबसाइट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, और भी वेबसाइट्स हैं but I will talk about the popular websites that are available in the market. तो सबसे पहली जो इसमें वेबसाइट रहेगी वो रहेगी fiverr, और सेकंड है upwork, और उसके बाद हम करेंगे freelancer, PeoplePerHour, Guru. तो हमको ये freelancing वेबसाइट्स चूज क्यों करनी है, इसका मतलब एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहता है freelancing वेबसाइट्स यूज करने का। तो ये मतलब काफ़ी पॉजिटिव भी होता है और थोड़े बहुत इनके मतलब कॉन्स भी होते हैं। तो पहले हम पॉजिटिव डिस्कस करते हैं कि इनका क्या बेनिफिट है। तो सबसे बड़ा बेनिफिट इसमें ये रहता है कि ये एक मोड ऑफ ट्रस्ट रहता है आपके बीच में और आपके क्लाइंट के बीच में, क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि कई बार एक आपको क्लाइंट पैसे ना दे, आप कोई काम करो, तो इसमें ट्रस्ट आपको किसी क्लाइंट पे नहीं करना, क्लाइंट आप पे ट्रस्ट नहीं करेगा, आप उस पे ट्रस्ट ना करो, बट आपको एक ही जो freelancing पोर्टल है आपको इस पे ट्रस्ट करना चाहिए। तो इस पे पूरा मैकेनिज्म क्या रहता है, जैसे अगर आपने कोई जॉब सर्च करी, आपने जॉब सर्च करी, आपको जॉब अच्छी लगी, तो आप उस जॉब पे अप्लाई करो, अपना कवर लेटर लिखो। कवर लेटर लिखने के बाद अगर क्लाइंट को आपका कवर लेटर अच्छा लगता है, आपकी प्रोफाइल अच्छी लगती है, अगर उसको आपको रेट्स ठीक लग रहे हैं, तो वो आपको इंटरव्यू करेगा, आप उससे चैट करो, कॉल करो, और अगर आपका एग्रीमेंट उसका हो जाता है कि ठीक है हम इकट्ठे काम करेंगे, तो वो क्लाइंट आपका इस freelancing पोर्टल पे अपना मनी डिपॉजिट कर देगा। तो उसको हम बोलते हैं एस्क्रो। अलग अलग टर्मिनोलॉजी यूज होती है डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म से, बट एक आपका ये समझो कि आप freelancing पोर्टल पे उसका मनी एकदम डिपॉजिट हो चुका है, अब वो अपना मनी ऐसे नहीं निकाल सकता। तो अगर आपने काम अपना डिलीवर किया है तो आप एक तो ये ट्राई करना कि जितना भी आपकी कम्युनिकेशन हो, आपको सारी कम्युनिकेशन अपनी freelancing पोर्टल्स पे रखनी है। Don't try to communicate with client privately, like आप उनके साथ स्काइप, व्हाट्सएप पे डिस्कस ना करो। जितना डिस्कशन आपको करनी है आपको freelancing पोर्टल्स पे करनी है, क्योंकि इन्हीं कम्युनिकेशंस के थ्रू अगर कोई एंड पे डिस्प्यूट होता है, आपको पोर्टल अगर वो क्लाइंट मना कर देता है कि मेरे को पे नहीं करना या कुछ भी इशू हो सकता है, तो आपको यही कम्युनिकेशन जो आपने पोर्टल्स पे करी होगी वही आपको हेल्प करेगी वो डिस्प्यूट विन करने में और आपको आपको अपनी पेमेंट लेके आने में। तो हमने पहला बेनिफिट ये डिस्कस किया कि ये कि ट्रस्ट एक्ट करती है। सेकंड बेनिफिट ये है कि इसमें आपको बहुत सारे क्लाइंट्स मिल जाएंगे, तो आपको कोई ढूंढ के ढूंढना नहीं पड़ेगा कि यार मैं कहाँ जाऊँ अपना क्लाइंट ढूंढने। तो यहाँ पे क्लाइंट्स ऑलरेडी हैं, आप अगर देखो कि आपको हर मिनट या हर घंटे आपकी स्किल के अकॉर्डिंग वहाँ पे जॉब्स दिखती रहेंगी, तो आप कभी भी उन जॉब से अप्लाई कर सकते हो। तो क्लाइंट्स वहाँ पे अवेलेबल हैं, आपको क्लाइंट्स कहीं मतलब फिजिकली ढूंढने की जरूरत नहीं है, आपको सब आपके मोबाइल पे, इंटरनेट पे, जब भी आप सर्च करोगे अपने जॉब पोर्टल पे आपको रिक्वायर आपको जॉब्स मिल जाएंगी। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं एक प्लेटफॉर्म के बारे में जो काफ़ी फेमस है, आपने शायद इनके बारे में नाम भी सुना होगा। तो इसको हम बोलते हैं fiverr. तो fiverr एक फ्री ऑफ कॉस्ट प्लेटफॉर्म है, आपको कोई इसमें मनी नहीं देना to start your freelancing career over there. और इसमें आपको जो इसका एक मैकेनिज्म रहता है, आपको जॉब्स पे खुद अप्लाई नहीं करना पड़ता, आपको अपनी जो भी स्किल सेट है आपको स्किल सेट के अकॉर्डिंग एक गिग बनानी पड़ती है। तो आप जितनी भी आपकी डिफरेंट डिफरेंट गिग्स हो सकती हैं, आप अपनी गिग्स प्रिपेयर करो और अपना वहाँ पे अच्छे से डिस्प्ले करके थोड़ा सा अपना पास्ट वर्क उसमें कुछ इमेजेस वगैरह उसमें डाल दो, कुछ वीडियोस उसमें डाल दो, और उसके बाद आपको बस वहाँ पे अपनी गिग्स बना के रख देनी है और अपना फिर वेट करनी है। तो इसमें ऐसा होता है कि जो जो क्लाइंट साइड होगा, जब वो कोई सर्विस अपनी सर्च करने के लिए आएगा, जैसे एक क्लाइंट आया जिसको अपनी वेबसाइट के लिए एक लोगो डिज़ाइन करना है, अपने बिजनेस के लिए लोगो डिज़ाइन करना है, तो वो सर्च करेगा लोगो डिज़ाइनर fiverr पे, तो उसके पास सारी जो ऑप्शंस आ जाएंगी, सारे डिजाइनर्स की ऑप्शंस आ जाएंगी। तो वो उस टाइम पे वो पिक एंड चूज करेगा कि उसको किसको रिप्लाई करना है, किसी को मैसेज करना है। तो अगर आपकी गिग को मैसेज आ जाता है तो आपको अपनी उसको रिप्लाई करना कि उसकी रिक्वायरमेंट समझी, कि उसका बिजनेस समझा कि किस तरीके का उसका बिजनेस है, उसको किस कलर कॉम्बिनेशन का लोगो चाहिए। और जैसे ही आपको थोड़ा समझ आने लग गया तो आप उसको बोल सकते हो कि ठीक है, I am ready to work on your project, और आप उसका काम करना शुरू कर दो। तो इस पे fiverr का एक रहता है कि आपको इसमें twenty percent of commission Fiverr charge करेगा। तो सपोज अगर आपका जो डिस्कस होता है कि आपको हंड्रेड डॉलर आपको किसी जॉब की मिलेगा, तो इसमें ट्वेंटी परसेंट fiverr ले जाएगा, आपको एटी डॉलर ही मिलेगा। बट I would suggest कि आप जो इनका कमीशन होता है आप उसको मतलब एक नेगेटिव ना लेके आप उसको ऐसा सोचो कि अगर आपको एक क्लाइंट अपने आप अप्रोच कर रहा है, आपको कोई सर्च नहीं करना पड़, तो आपका एक्चुअली में बहुत बड़ा बेनिफिट हो रहा है कि आपको टाइम नहीं लगाना पड़ रहा। तो अगर वो कुछ कमीशन चार्ज भी करे तो it is worth it. तो नेक्स्ट प्लेटफॉर्म हम डिस्कस करेंगे upwork. तो upwork भी काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है और आपको इस पे काफ़ी अच्छे लेवल की जॉब्स मिल सकती हैं। तो हो सकता है कि आपको इसमें कुछ ऐसी जॉब्स भी मिल जाएं जो आपको एक लॉन्ग टर्म क्लाइंट मिल जाए जो आपको मंथली बेसिस पे भी हायर कर ले। upwork का एक कैच है कि ये जो प्लेटफॉर्म है ये पेड है। इसमें एक कनेक्ट सिस्टम चलता है कि आपको जॉब से खुद अप्लाई करना पड़ेगा। तो इसमें आप जब अपना अकाउंट बनाओगे तो आपको वहाँ पे फाइंड वर्क पे जाके आप जब अपने रेलेवेंट कीवर्ड्स के अकॉर्डिंग आप अपनी जॉब सर्च करोगे तो आपको वो सारी जॉब्स दिखनी शुरू हो जाएंगी। हर आ, कितने भी मिनट में वो जॉब पोस्टिंग हो रही है तो आपको वो जॉब खोल के वहाँ पे अप्लाई करना है, कवर लेटर लिखनी है। और अगर क्लाइंट को आपका कवर लेटर पसंद आया, आपका रेट ठीक लग रहा है, तो वो हो सकता है आपको इंटरव्यू करे और उसके बाद आपको उनके साथ मीटिंग अरेंज करनी है और उनकी रिक्वायरमेंट समझ के काम शुरू करना है। बट इसमें जो भी आपको आप प्रोजेक्ट्स पे अप्लाई करोगे तो इस पर हर जॉब को अप्लाई करने के लिए कनेक्ट्स लगते हैं, तो वो कनेक्ट्स पेड होते हैं। आपको मंथली बेसिस पे कुछ आपको हो सकता है कनेक्ट्स आपको फ्री मिले, वो around I think eighty connects आपको फ्री मिलते हैं। बट उसके बाद आपको हर जॉब पे अप्लाई करने के लिए एक्स्ट्रा कनेक्ट्स चाहिए होंगे जो आपको बाय करने पड़ेंगे। और ये connect around point one five dollar के पड़ते हैं और ज़्यादातर जॉब्स पे मतलब अराउंड एट कनेक्ट्स या ट्वेल्व कनेक्ट या सिक्सटीन कनेक्ट्स लगते हैं। तो तो एट्टी कनेक्ट्स आपको मिलते हैं, वो तो आपके वैसे ही मतलब शायद फाइव टू सिक्स जॉब्स के अंदर ही खत्म हो जाए, तो आपको शायद थोड़ी और कनेक्ट्स भी बाय करने पड़ेंगे अच्छी जॉब्स पे अप्लाई करने के लिए। upwork का जो कमीशन रेट रहता है वो अराउंड टेन परसेंट है। तो अगर आपकी कोई क्लाइंट के साथ एक लाइफ साइकिल अर्निंग चल रही है, तो अगर आपने किसी क्लाइंट के साथ जीरो से टेन थाउजेंड डॉलर्स तक आपने अर्न किया है तो आपका इसमें upwork टेन परसेंट चार्ज करेगा और टेन थाउजेंड डॉलर्स के बाद उस क्लाइंट से आपको फाइव परसेंट की डिडक्शन हो जाएगी। तो इसमें लाइफ साइकिल ऑफ अर्निंग्स चलती है क्लाइंट के साथ। upwork का ये यू एस बेस्ड पोर्टल है, तो आपको इसमें जिस जितनी भी ज़्यादातर जॉब्स मिलेंगी वो आपको यू एस डी में ही मिलेगी। तो आपको अपना एक आवरली रेट जो भी अपना माइंड में रखना है वो यू एस के अकॉर्डिंग रखना कि मेरा यू एस डी आवरली रेट कितना होना चाहिए।
थर्ड प्लेटफॉर्म हम जो डिस्कस करेंगे वो है freelancer. तो freelancer एक ऑस्ट्रेलियन बेस्ड पोर्टल है और इसमें बट आपको जो जॉब्स मिलेंगी हो सकता है इसमें डिफरेंट करेंसीज के अकॉर्डिंग आपको जॉब लिस्टिंग दिखे। कुछ हो सकता है कि आपको पाउंड्स में मिले, कुछ आपको यूरो में मिले, कुछ यू एस डी में, कुछ आपकी लोकल करेंसी में भी हो सकता है। तो आप अपना जितना भी रेट अपना एक डिसाइड करोगे आपको उस करेंसी पे जरूर अपना कन्वर्ट करके देख लेना कि अगर आपका जैसे आपने suppose ten dollar per hour आपने अपना सोचा तो वो पाउंड में कितना होता है, तो वो पाउंड में आप अपना रेट थोड़ा कम कर सकते हो, यूरो में थोड़ा कम कर सकते हो, ऑस्ट्रेलिया में थोड़ा और ज़्यादा कर सकते हो। तो आपको ये थोड़ा सा कैलकुलेशन उस टाइम पे करना पड़ेगा कि आप अपनी एक बार करेंसी चेक कर लेना कि किस करेंसी पे जॉब पोस्टिंग हुई हुई है। freelancer का एक बेनिफिट ये है कि इसमें आपको जो एक मेंबरशिप लेनी पड़ेगी मंथली बेसिस पे, और वो मेंबरशिप को काफ़ी कनेक्ट्स मिल जाते हैं, काफ़ी बिट्स मिल जाती है कि आप जिस काफ़ी सारी जॉब्स पे अप्लाई कर सकते हो। तो आपको इसमें upwork की तरह काफ़ी सारे मतलब कनेक्ट्स नहीं लगते, आपको हर जॉब पे अप्लाई करने के लिए शायद एक बिड ही लगती है। और जितना भी आप मेंबरशिप पे लोगे, आपके पास सौ बिट्स का भी एक मंथली सब्सक्रिप्शन है, तो आपका सौ बिट्स आपकी इतनी इजीली ख़त्म नहीं होंगी, आपको इसमें वो रिन्यू होती रहती हैं बिट्स। तो I think सौ बिट्स वाला जो आपका मेंबरशिप रहेगा वो काफ़ी for the in the beginning वो काफ़ी अच्छा रहता है। और freelancer around ten percent charge करता है अपना कमीशन रेट पे। बट इस पे एक चीज़ का आपको बहुत ध्यान रखना है कि अगर आप किसी क्लाइंट के साथ काम करना चाह रहे हो, अगर आपको क्लाइंट ने जॉब अवार्ड पहले कर दी है, तो वो जैसे ही आप अपना प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करोगे तो freelancer अपनी फीस पहले ही चार्ज कर लेगा। तो वो वेट नहीं करेगा आपकी कि आप अपना प्रोजेक्ट डिलीवर करो तब freelancer अपना पेमेंट लेगा। तो जैसे ही आपने प्रोजेक्ट अपना अवार्ड किया क्लाइंट ने और आपने प्रोजेक्ट एक्सेप्ट किया तो freelancer ने अपनी कमीशन पहले ही चार्ज कर लेनी है। ये अपोजिट होता है upwork पे। upwork तभी चार्ज करता है जब एक पूरा आपका डिलीवरी क्लाइंट के एंड से हो जाती है, क्लाइंट पूरा पेमेंट कर देता है, तब अपना upwork कमीशन लेता है। बट freelancer ये पहले ही चार्ज कर लेता है। तो आपको इसमें बहुत केयरफुल रहना पड़ेगा कि आप वही प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करो जो आपको एक्चुअली में लगता है कि मैं डिलीवर करूंगा। अगर आपको थोड़ा सा भी मतलब इसमें थोड़ा रिस्क लग रहा है कि यार मेरे को पता नहीं कि ये प्रोजेक्ट डिलीवर होगा कि नहीं होगा, मैं उठा के देख लेता हूँ, तो आपके पैसे पहले ही डिडक्ट हो जाएंगे। और हो सकता है कि अगर आपसे बाद में प्रोजेक्ट डिलीवर ना हुआ तो आपने freelancer को तो पेमेंट दे ही दी होगी उस प्रोजेक्ट की। तो इस पर थोड़ा सा इसमें आपको केयरफुल रहना पड़ेगा। freelancer में जब आप थोड़ा आपकी जो प्रोफाइल अच्छी बन जाएंगी तो आपको इसमें एक प्रेफर्ड freelancer की ऑप्शन भी होती है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे जब हम freelancer के बारे में वीडियोस शुरू करेंगे। तो जब आप प्रेफर्ड freelancer में आप बन जाते हो तो आपको रिक्रूटर बेस्ड जॉब मिल जाती है। रिक्रूटर बेस्ड जॉब का ये बेनिफिट रहता है कि अगर कोई अच्छी जॉब्स आती है तो रिक्रूटर आपको डायरेक्टली क्लाइंट के साथ इंटरेक्ट करवा देते हैं और उसमें थोड़े आपके चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि आपको एक freelancer का रिक्रूटर है वो आपको रेकमेंड कर रहा होता है क्लाइंट को कि इस freelancer से काम करवा लो, ये आपका काम जल्दी करेंगे। तो बाकी freelancer सबको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाता है क्योंकि आपको डायरेक्टली एक इंटरेक्शन मिल चुका है क्लाइंट के साथ।
तो आप उसके बाद डायरेक्टली क्लाइंट से अपना बात करना शुरू करो और क्लाइंट को कन्विंस करो कि you are the right person for that job. जो हमारी रिक्रूटर बेस्ड जॉब्स होती है इसमें अराउंड फिफ्टीन परसेंट डिडक्ट होता है, तो it's little extra from the regular jobs, but आपको फिर जो रिक्रूटर बेस्ड जॉब्स होगी वो काफ़ी अच्छी लेवल की मिल सकती है। तो I think कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आपको फिफ्टीन परसेंट भी चार्ज कर रहे हैं वो freelancer वाले रिक्रूटर बेस्ड जॉब्स के लिए। अब फोर्थ प्लेटफॉर्म हम डिस्कस करेंगे, ये है PeoplePerHour. तो people per hour U K based platform है। इसमें आपको मोस्टली क्लाइंट्स आपको यू के बेस्ड मिलेंगे और आपको इसमें जो करेंसीज होती हैं ये मतलब यू एस डी में, पाउंड्स में और यूरो में मैंने देखा है, आपको इन करेंसीज के ऊपर आपको जॉब्स मिलेंगी। तो PeoplePerHour थोड़ा कॉम्बिनेशन है मैं कहूँगा fiverr और आपका जो बाकी freelancer का है। तो इसमें आपको आर्लीज बनानी पड़ती है। तो जैसे fiverr पे गिग्स बनती हैं, इस पे आर्लीज बनती हैं। तो सिमिलरली आप जैसे अपनी वहाँ पे अपनी गिग्स बना लोगे तो आप ट्राई करना कि वैसे ही are hourly आप अपनी PeoplePerHour पे भी बना लो। और उसके बाद आपको इसमें दूसरी ऑप्शन ये भी मिलेगी कि आप सर्च कर सकते हो प्रोजेक्ट्स के लिए। तो जैसे आप freelancer पे अपनी प्रोजेक्ट सर्च करते हो, आप इस पे भी प्रोजेक्ट सर्च कर सकते हो। इस पे थोड़ा कंपटीशन वैसे कम है एज कम्पेयर टू freelancer. और अगर आपकी स्किल्स के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे जॉब एक्टिविटी दिख रही है, आपको काफ़ी जॉब्स दिख रही है कि, तो आप उस पर ज़रूर अप्लाई करना। इसकी भी मेंबरशिप पेड रहती है और इसका जो कमीशन रेट रहता है ये शुरू में थोड़ा सा एक्स्ट्रा है। जैसे इसमें तीन स्लैब्स अकॉर्डिंग काम होता है कि अगर आपकी जो अर्निंग्स हैं वो अराउंड टू फिफ्टी पाउंड्स है तो ये आपको ट्वेंटी परसेंट चार्ज करेगा। अगर आपकी अर्निंग्स टू फिफ्टी से फाइव थाउजेंड पाउंड्स तक है किसी क्लाइंट के साथ तो आपको ये around seven point five percent charge करेगा और अगर फाइव थाउजेंड से ऊपर है तो ये थ्री पॉइंट फाइव चार्ज करेगा। लास्ट प्लेटफॉर्म मैं डिस्कस करूंगा वो है Guru dot com. Guru dot com पे भी कुछ एक्टिविटी, कुछ स्किल सेट के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी एक्टिविटी होती है, तो आप उस पर भी अपना प्रोफाइल बना लो और रेगुलर उस पर जॉब अप्लाई करते रहा करो। तो I would suggest कि आप किसी एक प्लेटफॉर्म पे डिपेंडेंट मत होना। हो सकता है कि आपको किसी प्लेटफॉर्म पे आपके स्किल के अकॉर्डिंग ज़्यादा जॉब्स मिल रही हो, तो आपको हर प्लेटफॉर्म को एटलीस्ट जब भी आप अपना इस पे जॉब्स पे अप्लाई करने की सोचोगे, अपने अपना एक पर्टिकुलर टाइम एसोसिएट कर लेना कि अब मैं इस आ, मतलब दिन में दिन के इस घंटे में मैं जॉब्स देखा करूँगा। तो दो तीन अपने आवर्स ज़रूर स्पेंड करने हैं आपने, और ट्राई करना कि अगर आप यू एस बेस्ड या फिर कोई और कंट्री पे टारगेट कर रहे हो तो उनके टाइम जोन के अकॉर्डिंग थोड़ा अपना टाइमिंग्स चेंज करना। जैसे अगर मैं बात करूँगा यू एस की, तो यू एस में अराउंड जैसे हमारा इंडिया में शाम को सात आठ बजे के बाद यू एस में मॉर्निंग हो जाती है, तो उस टाइम थोड़ी मतलब जॉब सर्च करना शुरू करो, क्या पता आपको थोड़ी ज़्यादा अच्छी जॉब्स एक्टिविटी वहाँ पे मिल जाए यू एस बेस्ड क्लाइंट्स की। तो ये था हमारा पूरा introduction about the portals. So I wish you very good luck to start your freelancing career. In the next video I will discuss about like how to prepare your profile over Fiverr और उसमें कैसे एक ऑप्टिमाइज्ड गिग बना सकते हैं।
तो हम स्टेप बाय स्टेप मैं स्क्रीन शेयरिंग के थ्रू आपको पूरा गाइड करूंगा कि कैसे आपको अपनी एक पूरी प्रोफाइल और अपनी एक अच्छी सी गिग बनानी है जिससे आपको अच्छे रिस्पॉन्सेज मिलेंगे। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो आप like, share and subscribe to our channel. अगर आपको कोई क्वेश्चन है आप कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हो। I will I will read all the comments and I will really try to help you in a better way ताकि आप अपना freelancing करियर स्टार्ट कर सको। So let's get started.